नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कंशन भारेदवार जो आप देख रहे हैं happy parenting दोस्तो प्रेग्नेंसी में एक प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा जो महिलाओं को तंग करती है वह स्ट्रेच मार्स है जी हां और स्ट्रेच मार्स के लिए ना जाने हम कितने ज्यादा क्रीम कितने प वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर क्या है मेरी दादी नानी का वह नुस्का जिसने मेरे स्ट्रेच मांस को बहुत हद तक रिड्यूस कर दिया चलिए आज यह हूम रेमिडी आपसे शेर करती हो और आपको भी उम्मीद करती हूँ इससे बहुत हेल्प मिलेगी और बहुत आसान है इसको बनाना और बहुत ही कम टाइम में बन जाती है तो चलिए शूरूर करते हैं इस रेसिपे के लिए हमें चाहिए आधा चमच portion थोड़ी से amount में आप वो ले लीजे इसके बाद आपको चाहिए olive oil यानि कि जैतून का तेल ये भी आपको करीबन आधा से एक चमच चाहिए और सबसे important जो चीज है जो ingredient है इस home remedy का वो है नीबू आपको चाहिए आधा नीबू कि यह देखिया हमने इसमें lemon juice डाल दिया है अब हमें इसे mix करना है अच्छे से कुछ इस तरह की इसकी consistency होगी यह देखिए कि देखिए आप यह सोच रहे होंगे कि यह कलर ऐसा क्यों है क्योंकि मेरे जो लोशन का कलर है वह इस तरीके का हो सकता है अगर आप वाइट लोशन इस्तिमाल करें तो यह कलर वाइट हो तो इसमें कोई अब इस सल्यूशन को आपको पांच से छे बात जहां भी स्ट्रेच माल से जो भी एफेक्टिड एरिया है वहां लगाना है और यकीन मानिए यह मेरे experience के थ्रू में आपको बता रहे हूं यह बहुत असरदार है और आप ध्यान रहे स्किन को ड्राय ना होने जैसी स्किन ड्राय हो इसको लगा लीजिए कोई भी बाहर के प्रोड़क्त लगाने के बजाए अगर आप यह लगाएंगे तो ज्यादा एफेक्टिव होगा तो देखा आपने कितनी एजी बस मात्र दो से तीन मिनट में यह होम रेविडी बनकर त तो आप प्लीज प्लीज यूज कीजिए फिलाल सले इतना ही लेगिन ऐसी ही कुछ होम रेमडी आपके लिए जरूर लाओंगी और अगर आपको कोई क्वेरी है कोई भी कुश्चिन है आपकी दिमाग में चल रहा है तो प्लीज हमसे शेयर कीजिए